ओलंपिक खेलों में हर खिलाड़ी की नज़र गोल्ड मेडल पर होती है और इसे पाने के लिए वो अपनी पूरी ताकत झोंक देते हैं। क्या आपने गौर किया है कि आखिर जीत के बाद खिलाड़ी अपने मैडल को अपने दांतों से क्यों काटते हैं? दरअसल इसकी शुरुआत एथेंस ओलंपिक से हुई थी और पहले के ज़माने में लोग सोने की परख काट कर ही करते थे, क्योंकि इसे दांतों से आसानी से दबाया जा सकता है और खिलाड़ी इसे काटकर सोना जीतने का संदेश देते हैं। ओलंपिक खेलों में एक गोल्ड मेडल में केवल एक दशमलव चौंतीस फीसदी ही गोल्ड होता है। ओलंपिक में स्वर्ण पदक करीब पाँच सौ छप्पन ग्राम का होता है, जिसमें 6 ग्राम सोना और बाकी चांदी मिली होती है। वहीं सिल्वर मेडल 550 ग्राम का होता है और पूरा चांदी का बना होता है। कांस्य पदक 450 ग्राम का होता है, जिसमें पिचानवे फीसदी कॉपर और पाँच फीसदी जिंक मिलाया जाता है। ऐसे ही अमेजिंग वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।